हेलो फ्रेंट्स, वल्कम बेक टू यूट्यूब कैनल, तो आज हम आपसे बात करेंगे जामिया मीलिया इसलामिया के RCA कोचिंग से रिलेटिड, आपके रिजल्ट से रिलेटिड क्या आपका रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा, और काफी आप लोगों की कॉमेंट्स आ रही हैं मैं RCA का रिजल्ट कब आएगा, बागी कॉर्सिस का रिजल्ट कब आएगा, तो ये आप लोगों के लिए डिटेल वीडियो रहेगी, और मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता देती हूं, कि जो भी बच्चे RCA, UPSC के लिए या वंडे के लिए प्रिपेर कर रहे हैं, तो हमारे चैनल पर नादिर सर हैं, जो कि आपको पॉलिटी कम्प्लीट कराएंगे, जैसा कि मैंने आपको आज स्टार्टिंग वीडियो थी, पर्स्ट वीडियो पार्ट बन जो है आपका अपलोड कर दिया है चैनल पर, तो आप लोगों ज आपको पूरा कम्प्लीट पॉलिटी हम कवर कराएंगे, अभी ये हिंदी मीडियम से आपकी क्लासेज हैं, जो बच्चे हिंदी से करना चाहते हैं, एंग्लिश के लिए भी मैं खुद क्लासेज लोंगी आपकी पॉलिटी के लिए, नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात करूं, रिकार्डिंग आपकी जो 6 का, 9 का, 11 का और आपके ग्राजविशन के लिए जो क्लासेज से स्टार्ट होंगी, वो थोड़ी थोड़ी हमने स्टार्ट कर दी हैं, तो चैनल से जुड़ी रहे हैं, आपके आने वाले टाइम में, जो भी नेक्स्ट येर आप लोग एक्जाम देंगे, तो यहां पर आपका सारी फैसिलिटी इस चैनल पर प्रोवाइट की जाएंगी, ठीक है, अब जो आपके डाउट से उनको लेकर बात हम कर लेते हैं, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आपका एक्जाम 18 जून को था, ठीक है, पॉस्पोन करकर आपका एक्जाम 18 जून को कर दिया था, तो जो टेंटिटिव डेट आपकी दी हुई यह रिजल्ट की, वो आइधिंग 28 जुलाई दी गई है, लेकिन वो जस्ट आपकी टेंटिव डेट है, तो रिजल्ट आने में अपरोक्स आप यह मान के चलिए, कि थोड़ा सा तो डीले होगा, क्योंकि आप अगस्त का फर्स पीक मान के चलिए, यह सेकिंड वीक में आपका डेफिनेटली रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि क्लासिस आपकी जो होगी, अगस्त में ही आपके इंटर्व्यू कंप्लीट करा दिये जाएंगे, सेप्टेंबर से आपकी क्लासिस स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि अगस्त में आपकी क्लासिस स्टार्ट होनी है, तो इस वज़े से आपके जो जो बच्चे हैं, तो उनको जल्दी ही पूरी जो भी फॉर्मैलिटी इसना, उनको कंप्लीट करने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि कापी कोर्सिस की आपकी जो क्लासिस हो स्टार्ट हो जाएंगी, और वेटिंग लिस्स से रिलेटेट जिन बच्चों का वेटिंग में हैं, देखें, जब तक आपके फर्स लिस्स के एडमिशन की डेट कंप्लीट नहीं हो जाती, उससे पहले आपका वेटिंग लिस्स का कुछ भी नहीं होने वाला है, जब आपक कि फर्स लिस्स कंप्लीट हो जाएगी, उसके वन वीग बाद आपकी आती है सेकिंड लिस्ट, और सेकिंड लिस्ट में ही आपको आइडिया हो जाता है कि आपका एडमिशन होगा की नहीं होगा, ठीक है, तो सेकिंड लिस्ट का सभी बच्चे वेट करें, जिनकी वन से टै ठीक है, तो और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मेरे को कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आप सभी का मैं रिपलाई करूं, और मिलते रहेंगे, ऐसे ही आपके साथ अच्छी वीडियो के साथ, तब तके लिए थैंक्यू